और रुक करेंगे अगली खबर का। आपको बता दें, जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के बाद अब देश की आर्थिक राजधानी मुंबई की तर्ज पर यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने फाइनेंस सिटी बसाने को हरी झंडी दिखा दी है और ये फाइनेंस सिटी गौतम बुद्ध नगर से बसाई जाएगी। जहां आपको बता दें कि फिन सिटी के आने से इस इलाके को चार चांद लग जाएंगे। फिन सिटी में बैंक के कारपोरेट दफ्तर समेत स्टॉक मार्केट और स्टॉक एक्सचेंज भी होंगे। यहीं पर आपको बता दें कि बुलेट ट्रेन का भी स्टेशन भी होगा। यह फिन सिटी आपको बता दें करीब 1200 एकड़ में बसाई जाएगी। वहीं आपको बता दें साल 2023 के आखिरी या 2024 के शुरुआत में जेवर एयरपोर्ट से पहली फ्लाइट उड़ान भरेगी और दो आपको बता दें दो के बजाय अब जेवर एयरपोर्ट पर पांच रनवे बनाए जाएंगे। और रामनगरी अयोध्या में तपस्वी छवि के संत परमहंस दास ने जिला प्रशासन से एक नई मांग उठाई है। आज डीएम अयोध्या अनुज झा ने यहां पर आपको बता दें झा से मिलकर संत परमहंस दास ने उन्हें ज्ञापन सौंपा है और कब्रिस्तान को आबादी से दूर करने की मांग की है। यही नहीं, उन्होंने यह भी कहा है कि आबादी में अब नई मजार नहीं बननी चाहिए। उन्होंने कहा है कि अयोध्या शहर से पांच कोस दूर कब्रिस्तान बनाया जाए। संत परमहंस ने कहा है कि 1950 में कब्रिस्तान को आबादी से दूर रखने का एक शासनादेश भी जारी किया गया था, लेकिन वह कतिपय कारणों से लागू नहीं हो सका था, जिससे कि अब लागू करना चाहिए। और उत्तर प्रदेश पंचायत चुनाव को लेकर बीजेपी जमकर रणनीति बना रही है। इस बीच बीजेपी प्रदेश कार्य समिति की बैठक 13 से 14 मार्च को लखनऊ में होगी। वहीं आपको बता दें कि जानकारी के मुताबिक बैठक में पंचायत चुनाव और 2022 में होने वाले यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर रोड मैप तैयार किया जाएगा। कार्य समिति के उद्घाटन सत्र को सीएम योगी आदित्यनाथ संबोधित करेंगे, जबकि समापन सत्र में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा संबोधित कर सकते हैं। इससे पहले प्रदेश कार्य समिति की बैठक मेरठ में हुई थी। वहीं 2020 में ये बैठक कोरोना के संक्रमण के कारण नहीं हो सकी थी।